नमस्कार दोस्तों, आज Mahindra काफ़ी हाउस होल्ड नेम है। Mahindra को हम सभी उसकी कार्स और ट्रक से पहचानते हैं, लेकिन क्या वो सिर्फ कार्स और कॉमर्शियल ट्रक ही मैन्युफैक्चर करती है? क्या उसका बिजनेस बस यहीं तक सीमित है? आज इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स जानेंगे Mahindra और Mahindra के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। Mahindra का नाम फ्रेंड्स हम सबने सुना हुआ है, लेकिन Mahindra का एम्पायर कितना बड़ा है वो शायद हम में से किसी को ही पता होगा। Mahindra और Mahindra पे आने से पहले हम जानेंगे jc mahindra के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि Mahindra और Mahindra ग्रुप के फाउंडर है और anand mahindra सर के ग्रैंडफादर भी है। अब jc mahindra का जन्म हुआ था 1892 में, लुधियाना पंजाब में हुआ था। जेसी सर की उम्र बहुत ही कम थी, तभी उनके पिताजी की डेथ हो गई थी। क्योंकि जेसी अपने नौ भाई बहनों में सबसे बड़े थे तो परिवार की सारी जिम्मेदारी उन्होंने उठा ली थी। अब उस समय के गुलामी के हिंदुस्तान में जब लोग एजुकेशन को इतना महत्व नहीं देते थे, तब जेसी सर ने अपने सारे भाई बहनों को बेहतर एजुकेशन प्रोवाइड की और खुद jc mahindra सर ने अपना education Victoria Jubilee Technology Institute से किया, जो कि इंडिया का प्रीमियर इंजीनियरिंग कॉलेज भी माना जाता है। अब पढ़ाई खत्म होने के बाद jc mahindra सर ने अपने करियर की शुरुआत टाटा स्टील से की, जहां पर सीनियर सेल्स मैनेजर की पोस्ट पर वो उन्नीस सौ उनतीस से लेकर 1940 तक सर्व करते रहे। अब इसी दरमियान स्टील सेक्टर काफी टफ टाइम से भी गुजर रहा था, तभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जेसी सर को first steel controller of India की पोस्ट पर नियुक्त किया। अब kc mahindra sir, jc mahindra sir के छोटे भाई, वो अपनी स्टडीज के लिए यूके गए हुए थे। अब kc mahindra सर ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से अपने ऑनर्स की डिग्री प्राप्त की और वहां पर ही कई कंपनीज को ज्वाइन किया। अब इसी दरमियान 1942 में केसी चंद्र सर इंडिया लौट आए और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्हें कोल्ड फील्ड कमेटी के चेयरमैन पद पर नियुक्त कर दिया। तो जिस Mahindra के बारे में हम आज सब जानते हैं, उस Mahindra का जो इतना बड़ा एम्पायर है उसकी शुरुआत अब यहाँ से होती है शुरू। 1945 में जगदीश चंद्र Mahindra सर ने अप-, अपने अच्छे दोस्त गुलाम मोहम्मद के साथ मिलकर एक कंपनी की शुरुआत की, जिसे नाम दिया गया Mahindra and Mohammad steel company. इसी दरमियान kc mahindra सर ने भी, अ, इस कंपनी को ज्वाइन कर लिया था। अब उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम सब जानते हैं कि जब भारत आज़ाद हुआ और इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ, तब गुलाम मोहम्मद पाकिस्तान चले गए थे, जहां पर उन्हें फाइनेंस मिनिस्टर की पोस्ट पर रखा गया। अब क्योंकि गुलाम मोहम्मद की इस कंपनी में काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी थी और उन्होंने अपनी हिस्सेदारी वापस लेने का फैसला भी ले लिया था, तो इसी के चलते Mahindra एंड मोहम्मद को फाइनेंशियल बर्डन फेस करना पड़ा। अब क्योंकि जेसी अकेले इस कंपनी के हिस्सेदार रह गए थे, तो वो इस कंपनी का नाम चेंज भी करना चाह रहे थे।
लेकिन कंपनी में m&m के नाम से काफ़ी इन्वेंट्री ऑलरेडी पड़ी हुई थी और नाम चेंज करने की प्रोसेस में कंपनी को और फाइनेंशियल लॉस भी हो रहा था। तो इसी के चलते 1948 में कंपनी ने अपना नाम m&m कर दिया, जिसे कि Mahindra और Mahindra नाम दिया गया। अब Mahindra और Mahindra का नाम चेंज हो चुका था, लेकिन जो jc mahindra सर था उनका विजन सिर्फ कंपनी को सिर्फ स्टील तक ही सीमित करने का नहीं था, तो वो कंपनी को बहुत आगे तक ले जाना चाहते थे। जब kc mahindra सर अमेरिका में जॉब करते थे तब उन्होंने विलीज जीप देखी हुई थी और तभी उन्हें ये जीप बहुत पसंद आ गई। इसी दरमियान वर्ल्ड वॉर टू भी चल रहा था, तो इसी के चलते Mahindra सर ने मिलिट्री व्हीकल्स की असेंबली और मैन्युफैक्चरिंग का भी सोचा और स्टार्ट कर दिया। अब 1948 में एम के डिपार्टमेंट भी डिपार्टमेंट में भी कंपनी ने अपनी मैन्युफैक्चरिंग और असेंबलिंग काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी को देखा और साथ में ही इंडिया के मार्केट में उन्हें काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी देखने को मिली एम के सेगमेंट के अंदर। तो उन्होंने विलिस जीप के लाइसेंस के अंडर में एम की बहुत बड़े स्केल पे इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दी थी और सेलिंग भी इसका शुरू कर दिया था। अब वर्ल्ड वॉर टू के दरमियान यूएसए को आर्म व्हीकल भी सप्लाई करना चालू कर दिए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या होता है 1951 में jc mahindra सर की डेथ हो जाती है हार्ट अटैक के चलते। तो ये बहुत गहरा सदमा था Mahindra और Mahindra के लिए। इसी के बाद तुरंत kc mahindra सर कंपनी की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लेते हैं और उन्हें जो आइडिया आया था यूएसए में रहते हुए, जीप उन्होंने देखी हुई थी तो उसका आइडिया भी था, तो उन्होंने 1954 में वो आइडिया को इम्प्लीमेंट करते हुए सी जे सिक्सटी थ्री नाम का मॉडल भारत के अंदर उन्होंने लॉन्च किया। इसी दौरान ट्रैक्टर्स मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भी Mahindra अपना अपने पैर जमा चुकी थी और 1960 के आसपास आते आते उन्हें इंडिया के अंदर ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग को बहुत बड़े स्केल पे चालू कर दिया था, क्योंकि इतनी डिमांड्स आ रही थी। तो ये ट्रैक्टर्स मैन्युफैक्चरिंग की डिमांड उन्हें सिर्फ इंडिया में नहीं आ रही थी, वर्ल्ड वाइड आ रही थी। तो उसी के चलते उन्हें पर्टिकुलर ट्रैक्टर्स की बात करें तो उन्हें वर्ल्ड वाइड रिकॉग्निशन भी मिला। और आज हम जब देखते हैं Mahindra को तो हाईएस्ट सेलिंग ट्रैक्टर्स है वर्ल्ड वाइड और थर्ड पोजीशन है सिर्फ यूएसए के अंदर। अब ये सक्सेस ट्रैक्टर्स में काफ़ी मिल चुकी थी Mahindra को, लेकिन अनफॉर्चुनेटली फिर क्या होता है 1963 में kc mahindra सर की भी डेथ हो जाती है, जिनको फिर उनके बेटे keshub mahindra सर ने रिप्लेस किया। अब keshub mahindra भी 1947 में इस कंपनी से जुड़े हुए थे, तो हालांकि उन्होंने ये पूरी जर्नी को देखा हुआ था, तो kc mahindra सर के जाने के बाद उन्होंने ये जिम्मेदारी Mahindra ग्रुप की अपने कंधों पर ले ली। तो फ्रेंड्स, ये था Mahindra और Mahindra ग्रुप का पहला पार्ट, जिसमें हमने आपको दिखाया है कि कैसे कैसे Mahindra और Mahindra कंपनी बनी, क्या-क्या उनको झेलना पड़ा। और आने वाले पार्ट में हम आपको ये बताएंगे कि Mahindra सिर्फ यहाँ पर ट्रैक्टर्स और स्टील कंपनी तक ही नहीं थी, और आगे जाके ये एम्पायर कितना बड़ा हो गया और किन-किन बुलंदियों पर anand mahindra सर उनको ले गए, वो हम आने वाले पार्ट में आपके साथ डिस्कस करेंगे। Thank you very much.